Hello everyone and welcome back to our YouTube channel Savvy Forensics. So friends, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंजरीज के नाइन्थ पार्ट पर, जहां पर हम डिस्कस करेंगे थर्मल इंजरीज के बारे में। और इसमें भी आपकी जो हाइपरथर्मिया की जो रहती हैं उनके जो टाइप्स होते हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे। बेसिकली इससे पहले जो वीडियो आया था वहाँ पर हमने बात करी थी थर्मल इंजरीज के बारे में, वो क्या होती हैं, उनके कितने टाइप्स होते हैं। एंड उसमें हमने देखा था कि जो थर्मल इंजरीज होती हैं उनको हम दो तरह से क्लासीफाई करते हैं, हाइपोथर्मिया एंड हाइपरथर्मिया। और जो आपका वाला वीडियो था वहाँ पर हमने हाइपोथर्मिया के जितने भी टाइप्स होते हैं और जो हाइपोथर्मिया होता है वो क्या होता है वो सारा कुछ वहाँ पर देख चुके थे। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे हाइपरथर्मिया के बारे में और इसके टाइप्स के बारे में। तो यहाँ पर अगर हम बात करें हाइपरथर्मिया क्या होता है, तो जैसे कि पिछले वाले वीडियो में समझाया था मैंने, हाइपर और थर्मिया दोनों को अगर हम अलग-अलग समझें तो हाइपर का मतलब होता है ज़्यादा, थर्मिया का जो रिलेशन होता है वो उसका टेम्परेचर से रिलेशन होता है। तो जब हम दोनों ही अलग-अलग टर्म को एक में ज्वाइन करते हैं, हाइपर मतलब ज़्यादा टेम्परेचर, थर्मिया का मतलब हो तो ज़्यादा टेम्परेचर। तो जब भी बॉडी का टेम्परेचर नॉर्मल टेम्परेचर से काफ़ी ज़्यादा पहुंच जाता है तो उस कंडीशन को हम बोलते हैं हाइपरथर्मिया। अब ये होता क्या है, तो ये एक तरह की एक्यूट कंडीशन होती है जहाँ पर जो बॉडी होती है वो ज़्यादा हीट या तो प्रोड्यूस करने लगती है बाई एनी मीन्स, या फिर जो उसके इन्वायरमेंट में जो टेम्परेचर होता है उसको काफ़ी ज़्यादा एब्जॉर्ब करने लगती है, या फिर उसके आसपास का जो टेम्परेचर होता है वो बहुत ज़्यादा होता है। तो उस टाइम पर जो कंडीशन बनती है उसको हम बोलते हैं हाइपरथर्मिया। अब यहाँ पर, अ, जो बॉडी का टेम्परेचर रहता है उससे जब टेम्परेचर जो है आपका 41 डिग्री सेल्सियस या फिर 106 डिग्री फ़ारेनहाइट तक पहुंच जाता है बॉडी का टेम्परेचर, तो उस टाइम, उस टाइम पर जो इंडिविजुअल है उसकी जो ब्रेन होता है उसकी डेथ होना स्टार्ट होती है। एंड यही टेम्परेचर अगर 45 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच जा रहा है, जिसको कि हम फ़ारेनहाइट में बात करें तो 113 डिग्री फ़ारेनहाइट में होगा, तो उस कंडीशन में जो इंडिविजुअल है उसकी, अ, डेथ जो है वो सर्टेन हो जाती है, मतलब उसकी डेथ हो सकती है। अभी यहाँ पर जो अगर इंडिविजुअल की बॉडी का इंटरनल टेम्परेचर, मतलब सिर्फ एक्सटर्नल की बात अगर हम ना करें, जो इंटरनल टेम्परेचर है वो 50 डिग्री सेल्सियस या इससे ज़्यादा है, जिसको कि हम डिग्री फ़ारेनहाइट में अगर बात करें 122 डिग्री फ़ारेनहाइट इससे ज़्यादा हो जाता है, तो इस वजह से जो भी इंडिविजुअल की डेथ है वो इमीडिएट डेथ हो जाएगी। एंड वहाँ पर जो मसल्स होंगी जो उस इंडिविजुअल की, उसमें रिजिडिटी आपको देखने को मिलेगी इंस्टेंटली। ठीक है, तो ये सारे कुछ आपके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, जैसे कि 41 डिग्री सेल्सियस पे ब्रेन डेथ होगा, degree Celsius and degree Fahrenheit दोनों में पता होना ज़रूरी है, क्योंकि एग्जाम में किस उसमें पूछेंगे वो आपको नहीं पता।
तो इसलिए degree Celsius and degree Fahrenheit दोनों ही याद रखेंगे। 41 डिग्री सेल्सियस में ब्रेन डेथ होगा, 45 डिग्री सेल्सियस पर डेथ जो है वो कंफर्म हो जाती है एंड 50 डिग्री सेल्सियस अगर इंटरनल बॉडी टेम्परेचर है तो उस कंडीशन में रिजिडिटी आपको देखने को मिलेगी एंड इमीडिएट डेथ इंडिविजुअल की हो जाएगी। ठीक है, अभी आगे चलते हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करें कि जो आपका हाइपरथर्मिया होता है इसकी, तो इसको हम यहाँ पर तीन तरह से क्लासिफाई करते हैं, जिसमें पहला आता है आपका हीट क्रैम्प, सेकंड है आपका हीट स्ट्रोक, थर्ड है आपका हीट एग्जॉशन। तो ये तीन तरह के आपके क्लासिफिकेशन होता है हाइपरथर्मिया में। तो अगर हम सबसे पहले बात करें हीट क्रैम्प की, तो हीट क्रैम्प में क्या होता है, जो भी इंडिविजुअल है वो बहुत ज़्यादा जब टेम्परेचर ऐसा है उसके आसपास का या उसके इंटरनल टेम्परेचर बहुत ज़्यादा बन रहा है, तो वहाँ पर जो उसकी मसल्स होती हैं उसमें काफ़ी ज़्यादा पेन वाली कंडीशन आ जाती है, काफ़ी पेनफुल स्पाज्म होते हैं उसमें। उसके अलावा जितनी भी वॉलेंट्री मसल्स होती हैं बेसिकली उनमें, और काफ़ी ज़्यादा पर्सपिरेशन होता है, लॉस होता है बॉडी के इलेक्ट्रोलाइट्स का, बहुत ज़्यादा स्वेटिंग होती है, बॉडी में कई बार आपको स्वेलिंग भी देखने को मिलती है, सिंकोप वाली कंडीशन भी आती है। और इस टाइम पे जो बॉडी का टेम्परेचर रहता है वो अराउंड 39 डिग्री सेल्सियस या फिर 102 डिग्री फ़ारेनहाइट के आसपास का रहता है। तो ये सारे कुछ आपके पॉइंट्स रहते हैं हीट क्रैम्प में। और यहाँ पे हीट क्रैम्प में जो मॉर्टेलिटी रेट रहता है वो ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल होता है, मतलब ये कंडीशन सीवियर ज़रूर होती है बट इस कंडीशन में इंडिविजुअल की डेथ होना थोड़ा सा पॉसिबल वाली कंडीशन नहीं होती है। तो हीट क्रैम्प क्या हो गया, यहाँ पर सीवियर पेनफुल स्पाज्म होता है वॉलेंट्री मसल्स में और काफ़ी सारा पर्सपिरेशन होता है एंड बॉडी से जितने भी इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं उनका लॉस होता है। तो ये सारे कुछ हो गया आपका हीट क्रैम्प के बारे में। उसके अलावा एक इंपॉर्टेंट पॉइंट कि यहाँ पर जो बॉडी का टेम्परेचर रहता है वो 39 डिग्री सेल्सियस या फिर 102 डिग्री फ़ारेनहाइट के आसपास का रहता है। तो ये टेम्परेचर आपको ज़रूर से याद रखना पड़ेगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें हीट स्ट्रोक की, तो जो हीट स्ट्रोक होता है इसके काफ़ी सारे नाम होते हैं, जैसे कि heat hyperpyrexia, sun stroke, systematic hyperthermia. तो ये सारा कुछ हो गया, बाकी इसको थर्मिक फीवर भी कहते हैं। अब यहाँ पर अगर हम बात करें कि इसमें होता क्या है, तो हीट स्ट्रोक में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट जो कि आपको याद रखना चाहिए कि इसमें जो बॉडी का टेम्परेचर रहता है वो 40 डिग्री सेल्सियस या फिर 104 डिग्री फ़ारेनहाइट या इससे ज़्यादा होता है। उसके अलावा डिलीरियम, सीजर्स एंड कोमा की कंडीशन आ सकती है। यहाँ पर आपकी फेटल कंडीशन भी बन सकती है। स्किन जो रहती है वो काफ़ी ज़्यादा हॉट एंड ड्राई होगी और जो पल्स रेट रहता है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग एंड फास्ट हो जाता है। उसके अलावा यहाँ पर जो हीट का रेगुलेशन मैकेनिज्म रहता है वो थोड़ा सा इम्पेयरमेंट होता है। मतलब ये होता क्यों है, क्योंकि जैसे कि कहीं पर काफ़ी ज़्यादा किसी टाइम पर हीट आ रही है, कहीं पर किस टाइम पर बहुत कम आ रही है, बॉडी के अलग अलग पार्ट्स पे अलग अलग टेम्परेचर है, तो जो हीट का इम्पेयरमेंट होता है उसमें जो रेगुलेशन है बेसिकली हीट का, तो वो आपका सही से नहीं हो पा रहा है, उसमें थोड़ी सी दिक्कत आ रही है, वो इम्पेयर्ड है, तो उस वजह से जो इंडिविजुअल होता है उसकी डेथ भी हो सकती है due to paralysis of medullary centres. जितने भी मेडुलरी सेंटर्स होते हैं जो कि आपके ब्रेन का पार्ट होता है बेसिकली, उसमें पैरालिसिस की वजह से हीट स्ट्रोक वाली अगर कंडीशन बन रही है तो वहाँ पर इंडिविजुअल की डेथ भी हो सकती है। तो ये सारे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं आपका हीट स्ट्रोक से रिलेटेड। नेक्स्ट अगर हम बात करें हीट एग्जॉशन की, तो heat exhaustion basically exhaustion term से ही समझ सकते हैं आप कि फटीग वाली कंडीशन होगी, बहुत ज़्यादा वीकनेस होगी, डिजीनेस होगी, हेडेक होगा, नोजिया वाली कंडीशन बन सकती है, उसके अलावा vomiting, muscle cramp and sweating, ये सारी चीज़ें भी आपके हीट एग्जॉशन में देखने को मिलता है। अब जो हीट एग्जॉशन होता है इसके भी अदर नेम होते हैं, जैसे कि heat collapse, heat syncope, heat prostration. तो ये जितने भी नाम हैं, जिनके भी अदर नेम होते हैं, इनको याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि कई बार अदर नेम के नाम से ये क्वेश्चन बन जाता है। तो इस वजह से ये सब कुछ आपको याद रखना पड़ेगा। एंड ये होता क्यों है heat exhaustion? So it results from prolonged strenuous activity with the inadequate water और salt intake in a hot environment. तो जब भी आप किसी हॉट एनवायरनमेंट में हो, बहुत गर्मी का टाइम है, उस टाइम पर अगर आप प्रॉपरली और जितने वाटर होते हैं, जो इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं, उनका प्रॉपर इंटेक नहीं हो रहा है, उनकी आपकी बॉडी में कमी हो रही है, तो उस वजह से आपको हीट एग्जॉशन वाली कंडीशन देखने को मिलेगी। और समर के टाइम पे ये आपका यूजुअली देखने को मिलता है। हीट एग्जॉशन को heat collapse, heat syncope, heat prostration भी कहते हैं। और अभी अगर तीनों को आपको अलग-अलग करना, डिफ्रेंशिएट करना हो तो कैसे करेंगे? हीट एग्जॉशन तो समझ गए होंगे कि यहाँ पर जो आपके बॉडी है उसमें वाटर या फिर इलेक्ट्रोलाइट्स या जितने भी सॉल्ट्स होते हैं उनकी कमी हो रही है। क्यों कमी हो रही है? क्योंकि आप ऐसे इन्वायरमेंट में हो, काफ़ी गर्म है जो कि, और उस वजह से जो आपका वाटर का लॉस हो रहा है वो काफ़ी ज़्यादा हो रहा है, तो इस वजह से आपका हीट एग्जॉशन वाली कंडीशन बनेगी। हीट स्ट्रोक क्या है? बॉडी टेम्परेचर बहुत ज़्यादा बन रहा है, अब वो नेचुरल भी हो सकता है, मतलब जो इन्वायरमेंटल कंडीशन है उसकी वजह से भी हो सकता है, या फिर कुछ आपको आपने या फिर आपको किसी ने कोई ड्रग या कुछ ऐसी मेडिसिन वगैरह आपका इंटेक हो गया जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा हीट जनरेट हो रही है आपकी बॉडी के अंदर, तो इस वजह से काफ़ी ज़्यादा आपके बॉडी का टेम्परेचर हो जाएगा 40 डिग्री सेल्सियस एंड इससे अबव का, तो इस वजह से जो आपके मेडुलरी सेंटर्स होते हैं उसमें पैरालिसिस होगी, जिसकी वजह से इंडिविजुअल की डेथ हो सकती है। तो हीट स्ट्रोक वाली कंडीशन में इंडिविजुअल की डेथ भी हो सकती है। हीट क्रैम्प में बात करें तो हीट क्रैम्प में इंडिविजुअल की डेथ नहीं होगी और बॉडी का टेम्परेचर 39 डिग्री सेल्सियस से कम ही रहेगा। ठीक है, तो ये सारा कुछ आपका हो गया हाइपरथर्मिया के अलग-अलग टाइप्स जो रहते हैं उनके बारे में। उम्मीद करती हूँ यहाँ तक समझ में आया होगा। अब अगर हम इसमें बात करें पोस्टमार्टम फाइंडिंग की, कि जैसे कि किसी की डेथ हो रही है इस पर्टिकुलर, अ, कंडीशन की वजह से, हाइपरथर्मिया की वजह से, तो वहाँ पर आपको क्या-क्या चीज़ें देखने को मिल सकती है, क्या-क्या आपको, अ, इंपॉर्टेंट चीज़ें देखने को मिलेंगी जिससे आप डिफ्रेंशिएट करोगे इसको बेसिकली।
तो यहाँ पर जो पोस्टमार्टम कैलोरिसिटी होती है, जो कि हमने बात करी थी जब हमने डेथ इन्वेस्टिगेशन पढ़ा था, तो वहाँ पर हमने पढ़ा था एक चीज़ होती है पोस्टमार्टम कैलोरिसिटी, यानी कि आफ्टर डेथ जो इंडिविजुअल रहता है उसके बॉडी का टेम्परेचर इंक्रीज होता है। तो वहाँ पर, अ, ये चीज़ आपकी, ये चीज़ पोस्टमार्टम कैलोरिसिटी जो है आपका, अ, ये जो आपका हाइपरथर्मिया है यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा और ये जो है नॉर्मल से काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेगा। उसके अलावा जो नॉर्मल पोस्टमार्टम कूलिंग होती है बॉडी की, डेड बॉडी की, वो यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा, यानी कि पोस्टमार्टम कूलिंग जो कि यूजुअल कंडीशंस में देखने को मिलता है। अगर किसी इंडिविजुअल की डेथ नॉर्मली हो रही है तो वहाँ पर जो आपको पोस्टमार्टम कूलिंग का ग्राफ देखने को मिलता है वो चीज़ आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगी, थोड़ा सा एबनॉर्मल होगा और कूलिंग वाली कंडीशन काफ़ी लेट से आएगी या फिर बहुत ही, अ, रेयर होता है कि इसमें ऐसा कुछ दिखे। उसके अलावा जो आईज़ होती हैं उनमें पिटिंग एंड सिंकिंग, जितनी उनकी जो आई बॉल्स होती हैं उनमें देखने को मिलता है, यूजुअली देखने को मिलता है। एंड ये जो है जो आई बॉल्स का एवोल्यूशन होता है उसके जैसे देखने को मिलता है। बेसिकली ये उतना इंपॉर्टेंट पॉइंट नहीं है, बट इतना आप थोड़ा सा ध्यान रख लीजिएगा कि pitting and sinking of eyeballs is seen in case of hyperthermia. Next अगर हम बात करें तो जो रिगर मॉर्टिस वाली कंडीशन होती है, यानी कि जो मसल्स हैं उसमें जो स्ट्रेचिंग होती है, जो मसल्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा स्टिफ हो जाती हैं, वो आपका यहाँ पर काफ़ी जल्दी बनता है, अर्ली सेट होता है एंड बहुत ही जल्दी चला भी जाता है। अब रिगर मॉर्टिस भी हम डेथ इन्वेस्टिगेशन में बहुत डिटेल में समझ चुके हैं, ये कैसे बनता है, क्या इसका प्रोसेस होता है, वो सारा कुछ हमने वहाँ पर डिस्कस करा था, तो उसको वहाँ से जाकर आप पढ़ सकते हैं। उसके अलावा जो पोस्टमार्टम स्टेन्स रहते हैं ये भी आपको देखने को मिलता है एंड काफ़ी ज़्यादा ग्रेटर फ्लूइडिटी जो रहती है ब्लड की वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। काफ़ी सारा ब्लड, अ, पोस्टमार्टम स्टेन्स यानी कि, अ, जो ब्लड के पैचेस रहते हैं वो काफ़ी ज़्यादा आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। उसके अलावा जो प्यूट्रिफिकेशन वाली प्रोसेस होती है वो काफ़ी ज़्यादा जल्दी होता है इसमें एंड जो पूरा विसरा होता है यानी कि जितने भी, अ, वाइटल ऑर्गन्स होते हैं आपकी बॉडी के उसमें काफ़ी ज़्यादा कंजेशन भी देखने को मिलता है। तो ये सारे कुछ आपका हो गया postmortem finding in case of hyperthermia. अभी यहाँ पर अगर हम बात करें मेडिको लीगल इंपॉर्टेंस की, तो जो हाइपोथर्मिया होता है ये आपका आर्टिफिशियली भी क्रिएट करा जा सकता है किसी भी ड्रग या फिर कोई भी मेडिकल डिवाइसेस की वजह से। तो इस तरह की अगर कोई कंडीशन बन रही है तो उसको हम बोलते हैं थर्मोथेरेपी या फिर, अ, थेरेपी बाय इंड्यूसिंग हाइपरथर्मिया, ठीक है। तो ये एक नाम काफ़ी इंपॉर्टेंट हो गया थर्मोथेरेपी। उसके अलावा, अ, कई बार क्या रहता है कि कुछ, अ, जो ड्रग्स रहते हैं जैसे कि मिक्सचर हो गया बेलाडोना या फिर एट्रोपिन का, और इसको हम मिक्स करेंगे किसके साथ, कोकेन के साथ में, तो उसकी वजह से हीट एपोप्लेक्सी वाली कंडीशन जनरेट होती है। तो ये आपका हाइपरथर्मिया का ही एक पार्ट हो गया, यानी कि ड्रग्स वगैरह का हम कुछ मिक्सचर बना के ले रहे हैं तो उस वजह से हाइपो, अ, थ-, हाइपरथर्मिया वाली कंडीशन बन रही है, उसकी वजह से डेथ हो रही है, तो वो चीज़ हो जाती है।
अभी यहाँ पर ये वाला पॉइंट जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि बेलाडोना और कोकेन या फिर एट्रोपिन प्लस कोकेन, इनके मिक्सचर से अगर कोई इंडिविजुअल इंटेक कर रहा है तो उसकी बॉडी में हीट एपोप्लेक्सी वाली कंडीशन बन सकती है, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पर जो अगर डेथ हो रही है किसी भी इंडिविजुअल की हाइपरथर्मिया की वजह से, तो यूजुअल कंडीशंस में ये एक्सीडेंटल ही होता है, क्योंकि सुसाइडल या होमिसाइडल वाली कंडीशन पॉसिबल नहीं होती है और बहुत ही रेयर होता है कि सुसाइडल या होमिसाइडल की कंडीशन में आपका हाइपरथर्मिया देखने को मिले। तो यूजुअली एक्सीडेंटल ही होता है, क्योंकि जो भी इंडिविजुअल है अगर ड्राई ह्यूमिड प्लेसेस पे है तो वहाँ पर आपका ये चीज़ देखने को मिल सकती है। तो ये तो हो गया आपका पूरा हाइपरथर्मिया के बारे में। अब यहाँ पर एक चीज़ और आती है जो कि आपका हीट से ही रिलेटेड है, उसको हम बोलते हैं scald. तो scald क्या होता है बेसिकली, अ, कोई भी बहुत हॉट, अ, टेम्परेचर की वजह से, बेसिकली सिर्फ हॉट टेम्परेचर नहीं बोल सकते हैं, अ, जो आपकी मॉइस्ट हीट कह सकते हैं, जो आपका अगर जो स्किन है आपकी उस पर अगर काफ़ी ज़्यादा मॉइस्ट हीट का एक्सपोजर हो रहा है तो उसकी वजह से आपके स्किन पे जो छाले टाइप के पड़ जाते हैं, तो वो जो कन-, जो बनता है आपके स्किन के ऊपर उसको हम बोलते हैं scald. और ये जो scald रहता है आपके स्किन के सुपरफिशियल लेयर पर ही देखने को मिलता है। इस इमेज से आप देख सकते हैं ये जो कुछ इस तरह का बन जाता है इसको हम बोलते हैं scald. And scald are trauma resulting from the application of moist heat, moist heat commonly in, uh, involving only superficial layers of skin. तो moist heat का जब application यानी कि जब उसका exposure आपकी नॉर्मल, uh, ह्यूमन बॉडी से होता है, उसके स्किन से होता है, तो उसकी स्किन की जो सुपरफिशियल लेयर होती है वहाँ पर कुछ डैमेज कॉज होता है, उसको हम बोलते हैं scald. कुछ छाले टाइप के पड़ जाते हैं, वो आपका scald कहलाता है। अभी अगर हम बात करें, अ, जो आपका scald है वो पोस्टमार्टम है या एंटी मॉर्टम है, ये कैसे पता चलेगा? तो अगर हम बात करें एंटी मॉर्टम के केस में, तो एंटी मॉर्टम के केस में, अ, जो आपका scald बनता है उसमें लाइन ऑफ रेडनेस देखने को मिलती है, बट जो पोस्टमार्टम scald होता है वहाँ पर वो एब्सेंट होती है। और वेजिकल्स की बात करें, वेजिकल्स मतलब जो छाले टाइप के पड़ जाते हैं वो आपकी एंटी मॉर्टम के केस में प्रेजेंट होते हैं, बट पोस्टमार्टम के केस में आपके एब्सेंट होते हैं। यहीं पर अगर हम बात करें वेजिकल्स में, अ, जो कंटेंट रहते हैं, कंटेंट मतलब कि वेजिकल्स जो बनते हैं उन वेजिकल्स के अंदर कुछ आपका लिक्विड वगैरह फिल होता है, तो वो लिक्विड जो रहता है एंटीमॉर्टम के केस में एल्ब्यूमिनस होता है, बट पोस्टमार्टम के केस में क्योंकि स्कैल्स, अ, जो वेजिकल्स होते हैं वो बनते ही नहीं है, तो उसमें गैस या फिर एयर आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। उसके अलावा, अ, अगर इन्फेक्शन की बात करें तो एंटीमॉर्टम के केस में इन्फेक्शन प्रेजेंट होता है, बट पोस्ट, अ, पोस्टमार्टम के केस में जो रहता है इन्फेक्शन वो एब्सेंट होता है। तो इस तरह से आप एंटीमॉर्टम या फिर पोस्टमार्टम scald को डिफरेंशिएट कर सकते हैं।
अब यहाँ पर अगर हम बात करें इसके scald के मेडिको लीगल इंपॉर्टेंस की, तो यहाँ पर, अ, जो scald की वजह से सुसाइड या होमिसाइड होना काफ़ी रेयर होता है, बट एक्सीडेंटल केसेस में आपका स्कैल्डिंग देखने को मिल सकती है। डेलिबरेट स्कैल्डिंग जो रहती है वो हॉट वाटर की वजह से आपके जितने भी चा-, चाइल्ड अब्यूज़ वाले केसेस रहते हैं तो उनमें देखने को मिल सकता है कि हॉट वाटर की वजह से डेलिबरेट स्कैल्डिंग करी गई है चिल्ड्रंस के, चिल्ड्रंस की बॉडी पे। उसके अलावा, अ, जो एक्सीडेंटल स्कैल्डिंग रहती है वो भी आपका यूजुअली जो चिल्ड्रंस रहते हैं या फिर जो एल्डर पर्सनस रहते हैं उनमें देखने को मिल सकता है। एंड यूजुअल केसेस में जो स्कैल्डिंग है वो एक्सीडेंटल ही होता है, जैसे कि कुछ खाना बना रहे हैं उस टाइम पर कहीं कुछ लग गया, या फिर पानी गर्म कर रहे हैं उसमें कुछ लग गया। गर्मियों के, सर्दियों के टाइम पर यूजुअली लोग गर्म पानी से नहाते हैं तो उसमें पानी काफ़ी ज़्यादा गर्म, अ, यूज़ कर लिया, तो उस वजह से ही आपका स्कैल्डिंग देखने को मिलता है। तो ये सारा कुछ आपका एक्सीडेंटल केसेस में ही देखने को मिलता है। सुसाइडल और होमिसाइडल की कंडीशन में जो हाइपरथर्मिया वाले केसेस रहते हैं या फिर जो स्कैल्डिंग रहती है वो काफ़ी ज़्यादा रेयर होता है। सो उम्मीद करती हूँ आपको हाइपरथर्मिया का पूरा बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। एंड जितनी भी थर्मल इंजरीज थी उनको भी यहाँ पर हमने डिस्कस कर लिया है, पूरा कवर हो चुका है। अभी आगे कुछ नेक्स्ट वीडियो में हम आगे का कवर करेंगे। अभी यहाँ पर इस वीडियो को करते हैं एंड। कोई डाउट है, कोई क्वेरी है, आप लोग पूछ सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर भी है, टेलीग्राम भी है और बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स है जहाँ पर आप हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। सारा कुछ आपके सामने यहाँ पर लिखा हुआ है, ताकि वेबसाइट पर ज़रूर से विजिट करिएगा। बहुत सारे क्वेश्चंस, बहुत सारा कंटेंट आपकी स्टडी पर्पज से अवेलेबल है, तो काफ़ी ज़्यादा हेल्प वो आपको कर जाएगा। वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर से कर देंगे, अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर कर दीजिएगा ताकि उन तक भी क्वालिटी कंटेंट पहुंच सके। चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेंगे, बेल आइकन प्रेस कर लेंगे for daily updates. And thank you so much for joining me here.